नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Atrangi veg food. Friends, navratan korma तो आप सभी ने कई बार खाया होगा, लेकिन आज हम नवरत्न कोरमा बिल्कुल भी नहीं बना रहे हैं। कुछ अलग डिफरेंट सा कोरमा बन के आज तैयार होने वाला है, तो बने रहिए वीडियो में एंड तक। चलिए फटाफट से रेसिपी शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ ग्रीन ग्रीन ब्रोकली। आप चाहें तो इसकी जगह फूलगोभी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ब्रोकली का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है और सर्दियों में ब्रोकली बहुत अच्छी मिलती भी है। तो बढ़िया इसको मैंने धो के छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे लिए हैं थोड़े से बीन्स, उसको भी मैंने थोड़ा सा कट कर लिया है। थोड़े से हरे मटर के दाने ले लिए हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक ग्लास पानी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक डालने से क्या होगा ना, सब्जियों का जो कलर है वो ग्रीन रहेगा, थोड़ी सी क्रंची रहेंगी सब्जियाँ, जल्दी भी पक जल्दी भी कुक हो जाएंगी और सब्जियों के अंदर ना नमक रहेगा। जब हम इसको कुक करेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा देर तक इसको पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए सब्जियों को हमने बढ़िया फिफ्टी परसेंट तक कुक कर लिया है। अब इसका हम पानी ड्रेन कर देंगे और इसको रख देंगे साइड में। अब मैंने तीन प्याज लिए, उसको बड़ा बड़ा काट के उसी बाउल में मैंने डाल दिया है। और अब मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हरी मिर्ची। हरी मिर्ची आप अपने अनुसार तीन या चार डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा लहसुन डाल देंगे। खरबूजे के बीज मैंने यहाँ पे दो चम्मच यूज़ किए हैं। दो हरी इलायची डाल देंगे इसमें, एक इंच का अदरक का टुकड़ा डाल देंगे जिसको मैंने दो पार्ट्स में कट कर दिया है। अब इसमें भी थोड़ा पानी डाल के इसको हम कुक कर लेंगे थोड़ा सा, जब तक कि हमारी प्याज अच्छे से ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाती है। ये देखिए प्याज हमारी बहुत अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। अब इसका जो फ्लेम है वो हम बंद कर देंगे और इसका भी पानी ड्रेन करके इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसको हम मिक्सी के जार में डाल के अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। अब हम लेंगे एक कढ़ाई जिसमें मैंने डाल दिया है दो बड़े चम्मच घी। इसको हम घी में ही बनाएंगे, आप चाहें तो तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन घी में बनाने से क्या ना स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब मैंने घी में डाल दिया है थोड़ा सा जीरा आधा चम्मच, एक चुटकी हींग डाल देंगे, एक तेज पत्ता डाल देंगे और जो ग्रेवी हमने बना के तैयार की है ना वो इसमें डाल देंगे। तो अब इसको हम बढ़िया ग्रेवी को हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसको हमें कुक कर लेना है और बीच-बीच में इसको हमें चलाते भी रहना है। अब ये देखिए हमारी ग्रेवी बहुत अच्छे से बनके तैयार हो चुकी है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ फ्रेश दूध की मलाई। एक दिन की मलाई है ये, वन फोर्थ कप के आसपास, तो वो आप इसमें डाल सकते हैं। अगर आपके पास दूध की मलाई नहीं है तो आप फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। इसको भी हम अच्छे से मिक्स करके कुक कर लेंगे ताकि इसके जो लम्स हैं वो सारे, जो से ये गर्म होगी मलाई वो सारे लम्स उसके मेल्ट हो जाएंगे। अब हमारी मलाई जो है वो बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब साथ ही हम डाल देंगे इसमें वन फोर्थ कप दूध। दूध डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और करीब तीन से चार मिनट इसको बढ़िया से कुक होने देंगे जब तक कि इसमें अच्छे से उबाल आना शुरू ना हो जाए।
इसको थोड़ा बीच-बीच में हम अच्छे से चलाते रहेंगे और किनारियों से भी छुटाते रहेंगे, क्योंकि इसमें हमने दूध और क्रीम ऐड कर दिया है तो ये जल्दी-जल्दी चिपकना शुरू हो जाएगा। ये देखिए हमारी ग्रेवी में बहुत अच्छे से उबाल आना शुरू हो चुका है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे नमक। नमक हमें कम ही डालना है क्योंकि ऑलरेडी हम सब्जियों में भी नमक डाल चुके हैं। अब साथ ही हम डाल देंगे इसमें आधा चम्मच शक्कर। शक्कर डालने से जो है ना सारा जो टेस्ट रहेगा ना वो बैलेंस हो जाएगा और बहुत अमेजिंग टेस्ट आता है ग्रेवी का, इसलिए शक्कर ज़रूर डालें। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं ताकि नमक और शक्कर अच्छे से मेल्ट होके सारी ग्रेवी में अच्छा सा स्वाद आ जाए। तो ये देखिए बहुत अच्छे से हमारी ग्रेवी अब पक चुकी है। अब इसमें हमने जो सब्जियां बॉईल करके रखी थी वो डाल देंगे। इसमें मैंने ब्रोकली और मटर और बीन्स जो हमने बॉईल कर लिए थे, साथ ही मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी शिमला मिर्ची। दो शिमला मिर्ची को मैंने क्यूब्स में कट कर लिया था। यहाँ पे शिमला मिर्ची को मैंने बॉईल नहीं किया है क्योंकि शिमला मिर्ची जो है वो बहुत जल्दी गल जाती है, इसलिए हमें इसको अलग से कुक करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब इन सारी सब्जियों को हम ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ जो कि लगभग 300 सौ एम एल के आसपास है। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सब्जी को करीब हम चार से पाँच मिनट तक धीमी गैस पे इसको हम पकने देंगे। अगर आप navratan korma खा खा के बोर हो चुके हैं तो एक बार ये ग्रीन कोरमा ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि सर्दियों में ये बहुत ज़्यादा मज़े देने वाला है। मैंने इसको ग्रीन कोरमा नाम दिया है। अगर आपको लगता है इसका कुछ और बेस्ट नाम होना चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर का बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। और ऐसे ही शानदार रेसिपीज़ के लिए मुझे सब्सक्राइब भी कर लें ताकि, और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचती रहे। तो ये बढ़िया हमारा ग्रीन कोरमा बनके तैयार हो चुका है। इसको थोड़ा सा और ग्रीन बनाते हैं माय मोस्ट फेवरेट धनिया डाल के। ऊपर से मैंने थोड़ा सा पनीर को भी थोड़ा सा किस दिया था, थोड़ा सा और रिच लुक लाने के लिए। इतना अमेजिंग टेस्ट था इसका और मेरे घर वालों ने, मेरे पड़ोसियों ने भी बड़ी तारीफ़ की है। तो एक बार ये ग्रीन कोरमा सर्दियों में ट्राई करना तो बनता है और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना भी बनता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग.